दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Debit Note और Credit Note के बारे में। आज हम आपको बताएँगे कि आप किस तरीके से busy accounting एप्लीकेशन के अंदर Debit Note और Credit Note की ट्रांजैक्शन को रिकॉर्ड कर सकते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं आखिर ये Debit Note और Credit Note होता क्या है और इसे क्यों इस्तेमाल किया जाता है। दोस्तों, Debit Note का इस्तेमाल किया जाता है परचेज वाउचर के लिए और Credit Note का इस्तेमाल किया जाता है यहाँ पर sales voucher के लिए। जैसे मान लीजिए एग्जांपल के माध्यम से मैं आपको बताना चाहूँगा, आपने किसी भी गुड्स को यहाँ पर परचेज किया है दो सौ रुपये पर यूनिट के हिसाब से। मान लीजिए आपने दस यूनिट यहाँ पर परचेज की है तो आपका जो टोटल अमाउंट बनता है दो हज़ार रुपये बनता है। लेकिन जब आपके पास बिल आया तो यहाँ पर पर क्वांटिटी पे पचास रुपये एक्स्ट्रा अमाउंट ऐड था, यानी आपका जो बिल बना वो पच्चीस सौ रुपये का यहाँ पर बिल बना है। तो इस केस में आपको यहाँ पर बिल को मेंटेन करने के लिए Debit Note की एक ट्रांजेक्शन रिकॉर्ड करनी पड़ेगी, जिसमें आप यहाँ पर पच्चीस सौ रुपये में से पाँच सौ रुपये का Debit Note ट्रांजेक्शन रिकॉर्ड करेंगे और आपका बैलेंस यहाँ पर मेंटेन हो जाएगा। सेम इसी तरीके से मान लीजिए आपने किसी को गुड्स को बेचा है और आपने उसे कोई और रेट बताया था और जब आपने उसको बिल बना के दिया तो रेट यहाँ पर ज़्यादा था, तो इस केस में कस्टमर आपसे आकर कहेगा कि भाई आपने तो ये रेट बताया था और आपने बिल यहाँ पर ज़्यादा दे दिया है। तो इस केस में आप यहाँ पर एक Credit Note की ट्रांजैक्शन को रिकॉर्ड करेंगे, जिससे आपके यहाँ पर बैलेंस शीट मेंटेन हो जाएगी और आपको यहाँ पर अपने बिल के अंदर कोई भी मॉडिफिकेशन करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। दोस्तों, Debit Note और Credit Note का इस्तेमाल तभी किया जाता है जब आप यहाँ पर क्वांटिटी में कोई भी एडिटिंग नहीं कर रहे हैं, यानी क्वांटिटी में कोई भी चेंजेस नहीं कर रहे हैं, आपको केवल अमाउंट को डिक्रीज करना हो तभी आप Debit Note और Credit Note का यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं। बात करें क्वांटिटी और प्राइस दोनों को डिक्रीज करने की, तो यहाँ पर इस्तेमाल किया जाता है परचेज रिटर्न और सेल्स रिटर्न। इसके बारे में हम आगे आने वाली वीडियो में सीखेंगे। आज की इस वीडियो में हम केवल Debit Note और Credit Note के बारे में ही जानने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
तो दोस्तों, Debit Note और Credit Note की एंट्री पास करने के लिए सबसे पहले हमें आना है ट्रांजैक्शन के ऊपर और सबसे पहले हमें यहाँ पर किसी गुड्स को परचेज या फिर सेल करना होगा। उसके बाद ही हम Debit Note और Credit Note की एंट्री पास कर सकते हैं। तो दोस्तों, यहाँ पर हम सबसे पहले किसी गुड्स को परचेज कर लेते हैं। परचेज करने के लिए आपको यहाँ पर ट्रांजेक्शन में परचेज वाले सेक्शन पर क्लिक करना है। जैसे ही हम परचेज वाले सेक्शन पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं आपके सामने यहाँ पर तीन ऑप्शंस दिखाई देंगे, जिसमें सबसे पहला ऑप्शन आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारे सामने है ऐड का, जिसमें हम किसी भी नई ट्रांजैक्शन को यहाँ पर ऐड कर सकते हैं, यानी कोई भी ट्रांजैक्शन यहाँ पर रिकॉर्ड कर सकते हैं। इसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं मॉडिफाई आपको दिखाई दे रहा है, यानी जो भी ट्रांजैक्शन आपने इसमें रिकॉर्ड कर रखी है आप इसकी मदद से उसके अंदर मॉडिफिकेशंस कर सकते हैं, यानी चेंजेस कर सकते हैं। और उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं तीसरा ऑप्शन आपको लिस्ट का दिखाई दे रहा है, यानी जितनी भी ट्रांजैक्शन आपने परचेज की यहाँ पर रिकॉर्ड की है वो सारी परचेज की लिस्ट आपको एक साथ यहाँ पर दिखाई दे जाएगी। तो हमारे केस में हम यहाँ पर सबसे पहले परचेज की ट्रांजैक्शन को रिकॉर्ड करने वाले हैं, तो हम यहाँ पर ऐड वाले ऑप्शन पर क्लिक करते हुए आगे बढ़ेंगे। तो दोस्तों, ऐड वाले ऑप्शन पर जैसे हम यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं हमारे सामने यहाँ पर परचेज वाउचर के नाम से एक विंडो ओपन हो जाएगी और यहाँ पर हमें सीरीज में मेन रखते हुए डेट को सिलेक्ट करते हुए यहाँ पर आपको वाउचर नंबर टाइप कर देना है। जैसे मान लीजिए हमने वाउचर नंबर डाल दिया है वन और उसके बाद यहाँ पर एंटर प्रेस करते हुए आप यहाँ पर देख सकते हैं परचेज टाइप आपसे पूछा जा रहा है कि आपका परचेज टाइप क्या है। तो मान लीजिए हम यहाँ पर अपना जो परचेज टाइप है वो यहाँ पर सेलेक्ट कर लेते हैं local item wise. Local item wise लेने के बाद यहाँ पर आपको अपनी पार्टी का एक लेजर क्रिएट करना होगा तो दोस्तों यहाँ पर हमने अभी कोई भी ट्रांजैक्शन रिकॉर्ड नहीं की है, इसलिए हम यहाँ पर एक पार्टी का लेजर क्रिएट करने वाले हैं। पार्टी का लेजर क्रिएट करने के लिए आपको अपने कीबोर्ड से प्रेस करना है F3। जैसे आप यहाँ पर F3 प्रेस करेंगे तो आपके सामने ऐड अकाउंट मास्टर के नाम से एक विंडो ओपन हो जाएगी और यहाँ पर आपको अपने पार्टी का लेजर क्रिएट करना है, यानी यहाँ पर आपको अपनी पार्टी का नाम लिखना होगा। तो मान लीजिए हम यहाँ पर लिख देते हैं मोहन कॉर्पोरेशन और उसके बाद इसे अंडर ऑफ डाल देंगे सन्ड्री क्रेडिटर के। दोस्तों सन्ड्री क्रेडिटर रखते हुए यहाँ पर आप देख सकते हैं आपसे जीएसटी नंबर मांगा जा रहा है, तो आप यहाँ पर चाहें तो जीएसटी नंबर फिल कर सकते हैं अपनी पार्टी का, या फिर अगर आप यहाँ पर चाहें तो इसे अनरजिस्टर्ड रख सकते हैं। तो फिलहाल हम इसे अनरजिस्टर्ड रखते हुए इसे यहाँ पर F2 करके सेव कर रहे हैं। बाकी लेजर्स की इन सभी इंफॉर्मेशन के बारे में मैं ऑलरेडी वीडियोस बना चुका हूँ, आप हमारी प्लेलिस्ट में जाकर के इन सभी ऑप्शन के बारे में समझ सकते हैं। हम फिलहाल यहाँ पर इन सभी ऑप्शन को कवर नहीं कर रहे हैं, हम इसे सेव करते हुए आगे बढ़ेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं आपके सामने यहाँ पर वार्निंग आ चुकी है कि आपकी पार्टी जो है वो अनरजिस्टर्ड है। तो फिलहाल हम इसे यहाँ पर यस करते हुए आगे बढ़ेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं आपका आईटीसी एलिजिबिलिटी आपके सामने दिखाई दे रहा है। तो हम यहाँ पर इनपुट गुड्स एंड सर्विस रखते हुए इसे यहाँ पर आगे बढ़ जाएंगे। इसके बाद आपको यहाँ पर नरेशन में अगर आप यहाँ पर नरेशन लिखना चाहें तो लिख सकते हैं। फिलहाल हम यहाँ पर इस वाले पार्ट को यहाँ पर स्किप करते हुए आगे बढ़ेंगे। यहाँ पर हमें अपने आइटम को यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा। तो फिलहाल हमारे इस कंपनी में हमने कोई भी आइटम यहाँ पर क्रिएट नहीं किया हुआ है, तो हम फटाफट यहाँ पर एक आइटम क्रिएट कर लेते हैं। दोस्तों आइटम क्रिएट करने के लिए भी आपको यहाँ पर F3 की प्रेस करना है। आप देख सकते हैं आपके सामने ऐड आइटम मास्टर के नाम से एक विंडो ओपन हो जाएगी और यहाँ पर आपको अपने आइटम का नाम टाइप कर देना है। जैसे मान लीजिए हम अपने आइटम का नाम टाइप कर रहे हैं 13 प्रो मैक्स और उसके बाद इसे एंटर एंटर करके इसका ग्रुप बना लेते हैं हम लोग एप्पल। तो यहाँ पर एप्पल का ग्रुप क्रिएट करने के लिए आपको यहाँ पर भी F3 प्रेस करना होगा और यहाँ पर आपको ग्रुप क्रिएट करना होगा एप्पल का। दोस्तों एप्पल रखते हुए हम यहाँ पर प्राइमरी ग्रुप को यस करते हुए इसको यहाँ पर F2 करके एक्सेप्ट कर लेंगे। इतना करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं ग्रुप हमारा एप्पल क्रिएट हो चुका है। उसके बाद यहाँ पर आपको अपनी यूनिट को सिलेक्ट करना होगा। तो स्पेस की प्रेस करते हुए हम यहाँ पर पीसेस को सिलेक्ट कर लेते हैं। पीसेस को सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपको F2 की मदद से यहाँ पर इसे सेव कर लेना है। सेव करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारा आइटम यहाँ पर क्रिएट हो चुका है। इसके बाद यहाँ पर आपको अपनी क्वांटिटी फिल करनी है। तो दोस्तों मान लीजिए हम यहाँ पर 10 क्वांटिटी फिल कर रहे हैं और उसके बाद हम यहाँ पर एंटर प्रेस करेंगे। एंटर प्रेस करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं आपका प्राइस आपसे मांगा जा रहा है। तो दोस्तों यहाँ पर हमें जो प्राइस डालना है वो डालना है पचपन हजार रुपए और हमारी जो इनसे बात हुई थी वो पचास हजार रुपए पर पीस पे बात हुई थी, मगर इन्होंने जो हमें बिल बनाकर भेजा है वो पचपन हजार रुपए के हिसाब से पांच लाख पचास हजार रुपए का हमें बिल बनाकर भेज दिया है। तो हमें यहाँ पर पर पीस पे पांच हजार रुपए लेस कराने हैं। तो लेस कराने के लिए पहले हम यहाँ पर एक बार कैलकुलेशन कर लेते हैं कि हमें कितना पैसा यहाँ पर Debit Note में लेस कराना है। तो उसके लिए आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको यहाँ पर कैलकुलेटर का एक ऑप्शन दिखाई देगा। इस वाले ऑप्शन को सेलेक्ट करते हुए आपको यहाँ पर क्लिक करना है और उसके बाद यहाँ पर मान लीजिए हमने जो इनसे बात की थी वो 10 पीस की बात की थी, 10 पीस को हम यहाँ पर मल्टीप्लाई करने वाले हैं पचास हजार रुपए से। और उसके बाद जैसे हम यहाँ पर इज इक्वल टू पर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारा जो अमाउंट बना है वो पांच लाख रुपए का अमाउंट हमारा बना है। यानी कि हमें इस बिल में से पचास हजार रुपए को लेस करवाना है, पचास हजार रुपए का हमें Debit Note की एंट्री पास करनी होगी। तो यहाँ पर हम इसे F2 की मदद से पहले इस एंट्री को यहाँ पर एक्सेप्ट कर लेते हैं।
और यहाँ पर आप परचेज बिल नंबर सेलेक्ट करते हुए यहाँ पर इसे ओके करके सेव कर दीजिए। यहाँ पर आप देख सकते हैं आपका मेथड ऑफ एडजस्टमेंट भी आपको यहाँ पर दिखाई देगा। इस पर भी आपको यहाँ पर ओके बटन पर क्लिक करके इसे यहाँ पर सेव कर देना है। दोस्तों एंट्री हमारी यहाँ पर पास हो चुकी है। अब हमें यहाँ पर यूज करना है Debit Note. तो उसके लिए हम वापस से स्कैप करके यहाँ पर बाहर आएंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको पहला ऑप्शन दिखाई देगा Debit Note विदाउट आइटम। तो यहाँ पर इस वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करते हुए यहाँ पर हम ऐड वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे। इतना करते ही आप यहाँ पर देख सकते हैं Debit Note विदाउट आइटम के विंडो आपके सामने ओपन हो जाएगी और यहाँ पर हमें डेट को सिलेक्ट करते हुए नीचे की तरफ आ जाना है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं Debit Note issue against sale या फिर credit note revise against purchase आपको दिखाई दे रहा है। तो इसमें से हमें यहाँ पर नॉट एप्लीकेबल को सेलेक्ट करते हुए आगे बढ़ना है। अब आपको यहाँ पर डेबिट के अंदर सबसे पहले अपनी पार्टी को सेलेक्ट करना होगा जिससे आपने गुड्स को परचेज किया था। तो यहाँ पर हम टाइप कर देते हैं मोहन। मोहन कॉर्पोरेशन लिखते ही आप यहाँ पर देख सकते हैं आपके सामने डेबिट अमाउंट आपके सामने रिफ्लेक्ट होगा। यहाँ पर आपको वो अमाउंट डालना है जितना अमाउंट आप अपने बिल में से लेस करवाना चाहते हैं। तो मान लीजिए हम यहाँ पर टाइप कर देते हैं पचास हजार रुपए और उसके बाद हम यहाँ पर एंटर प्रेस करते हुए स्पेस की प्रेस करते हुए एडजस्टमेंट विंडो को सेलेक्ट करेंगे। रेफरेंस नंबर में बिल नंबर एक को सेलेक्ट करते हुए यहाँ पर हम इसे ओके वाले बटन पर क्लिक कर देंगे। इतना करते ही आप यहाँ पर देख सकते हैं शॉर्ट नरेशन पर आप जंप कर चुके हैं। इसके बाद आपको यहाँ पर क्रेडिट ऑप्शन पे आ जाना है और यहाँ पर आपको एक लेजर क्रिएट करना होगा Debit Note के नाम से। तो यहाँ पर हम क्रिएट कर लेते हैं Debit Note के नाम से एक लेजर। लेजर क्रिएट करने के लिए आपको वापस से F3 की प्रेस करना है और यहाँ पर आपको टाइप करना है Debit Note और उसके बाद यहाँ पर इसे एंटर एंटर करके इसे अंडर ऑफ डाल देना है परचेज अकाउंट के। परचेज अकाउंट के अंदर डालते हुए हम यहाँ पर F2 की प्रेस करते हुए इसे यहाँ पर सेव कर लेंगे। सेव करते ही आप यहाँ पर देख सकते हैं क्रेडिट साइड में हमारा यहाँ पर पचास हजार रुपए हमें दिखाई देगा। उसके बाद हम यहाँ पर F2 की मदद से इस विंडो को यहाँ पर एक्सेप्ट कर लेंगे। दोस्तों इतना करने के बाद हमारी ट्रांजैक्शन यहाँ पर कंप्लीट हो चुकी है। तो दोस्तों अब मैं आपको लेजर वाइज इसे दिखाना चाहूंगा, तो उसके लिए आपको ऑल्ट के साथ एल प्रेस करना है। आप देख सकते हैं आपके सामने account ledger master window open हो जाएगी और यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना है मोहन कॉर्पोरेशन को। मोहन कॉर्पोरेशन को सेलेक्ट करते हुए आपको यहाँ पर F2 की मदद से सेव कर लेना है या फिर आप इस ओके वाले बटन पर क्लिक कर सकते हैं। तो इस केस में आप यहाँ पर देख सकते हैं हमने जो एंट्री पास की थी परचेज अकाउंट की, इसमें आप देख सकते हैं हमारा जो टोटल अमाउंट हमें रिफ्लेक्ट हो रहा है वो दिखाई दे रहा है पांच लाख पचास हजार रुपए का। और उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं हमने यहाँ पर एक और एंट्री पास की है Debit Note के नाम से, जिसमें आप देख सकते हैं पचास हजार रुपए हमने यहाँ पर डेबिट किया है और बैलेंस अमाउंट आप यहाँ पर देख सकते हैं पांच लाख रुपए हमें यहाँ पर दिखाई दे रहा है। यानी आप यहाँ पर देख सकते हैं लेफ्ट साइड में आपको यहाँ पर दिखाई देगा हमारा जो क्लोजिंग बैलेंस है वो पांच लाख रुपए ही है, यानी कि हमें केवल उसे पांच लाख रुपए यहाँ पर देने हैं। उन्होंने बिल ज्यादा बना दिया था इसलिए हमने यहाँ पर पचास हजार रुपए Debit Note करके इसे माइनस कर दिया है। सेम इसी तरीके से हम Credit Note भी यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं। तो चलिए हम एक बार Credit Note का भी यहाँ पर प्रैक्टिकल करके देख लेते हैं। तो उसके लिए हम यहाँ पर स्केप करते हुए बाहर आ जाएंगे और यहाँ पर आपको सबसे पहले एक सेल्स वाउचर की एंट्री पास करनी होगी। तो दोस्तों सेल्स वाउचर की एंट्री पास करने के लिए आपको यहाँ पर प्रेस करना है कंट्रोल के साथ F8।
कंट्रोल के साथ जैसे आप यहाँ पर F8 प्रेस करेंगे तो आप देख सकते हैं आपके सामने सेल्स वाउचर की विंडो यहाँ पर ओपन हो जाएगी और यहाँ पर हमें ट्रांजैक्शन को रिकॉर्ड करना है। और इसके बाद यहाँ पर एंटर प्रेस करते हुए हमें यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है लोकल आइटम वाइज, क्योंकि हम फिलहाल हम यहाँ पर जीएसटी का इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं। यहाँ पर आपको पार्टी के अंदर पार्टी का एक लेजर क्रिएट करना पड़ेगा जो कि आपका अंडर ऑफ जाएगा सन्ड्री डेबिटर के, क्योंकि वो आपका कस्टमर होगा। तो यहाँ पर आपको F3 की मदद से एक पार्टी का लेजर क्रिएट करना है, जैसे हमने यहाँ पर क्रिएट कर लिया आदित्य इंडस्ट्रीज और इसके बाद इसे अंडर ऑफ डाल देंगे हम लोग सेंड्री डेबिटर। इतना करते हुए यहाँ पर आप चाहें तो अपनी पार्टी को अनरजिस्टर रखते हुए इसे यहाँ पर सेव कर सकते हैं। उसके बाद हम यहाँ पर F2 की प्रेस करेंगे, सेव वाले बटन पे क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपको नरेशन अगर लिखना है तो आप लिख सकते हैं। फिलहाल इस वाले ऑप्शन को हम यहाँ पर स्किप करते हुए आगे बढ़ रहे हैं। यहाँ पर आपको आइटम को सिलेक्ट करना है। तो दोस्तों जिस आइटम को हमने अभी यहाँ पर परचेज किया है हम उसी आइटम को मान लीजिए यहाँ पर सेल करने वाले हैं। तो यहाँ पर हम स्पेस की प्रेस करते हुए अपने उसी आइटम को सिलेक्ट कर रहे हैं, यानी 13 प्रो मैक्स को हम यहाँ पर सेलेक्ट कर रहे हैं। हमारे पास जो 13 प्रो मैक्स का टोटल क्वांटिटी थी वो 10 पीस थी, तो हम यहाँ पर 10 पीस को मान लीजिए यहाँ पर सेल करने वाले हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा जो प्राइस था, जिस प्राइस पे हमने यहाँ पर परचेज किया था, हमें यहाँ पर सेल करते समय उससे एक्स्ट्रा प्राइस यहाँ पर ऐड करना है। तो मान लीजिए हम यहाँ पर टाइप कर देते हैं 65,000 और उसके बाद यहाँ पर एंटर करते हुए इसे यहाँ पर एक्सेप्ट कर लीजिए। फिलहाल हम यहाँ पर अभी कोई डिस्काउंट इसे नहीं दे रहे हैं, हम इसे यहाँ पर एंटर एंटर करके इसे यहाँ पर एक्सेप्ट कर रहे हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं जीएसटी हमने यहाँ पर एप्लीकेबल नहीं किया है, सीधे हम यहाँ पर F2 की मदद से इसे यहाँ पर सेव कर ले रहे हैं। अगर आप जीएसटी की कंप्लीट वीडियो देखना चाहते हैं तो आप हमारी प्लेलिस्ट में जाकर के जीएसटी की कंप्लीट वीडियो देख सकते हैं। तो फिलहाल हम यहाँ पर ओके वाले बटन पर क्लिक करते हुए इसे यहाँ पर एक्सेप्ट कर लेंगे और यहाँ पर इसे सेव कर देंगे। तो दोस्तों इतना करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं आपके सामने यहाँ पर इनवॉइस प्रिंटिंग का एक विंडो ओपन हो जाएगी। आप चाहे तो आप अपने इस इनवॉइस को यहाँ पर प्रिंट कर सकते हैं या फिर उसका प्रीव्यू यहाँ पर देख सकते हैं। मैं एक बार आपको यहाँ पर इसका प्रीव्यू दिखा देना चाहूंगा। स्टैंडर्ड फॉर्मेट रखते हुए यहाँ पर प्रीव्यू वाले बटन को सिलेक्ट करते हुए यहाँ पर ओके करेंगे और यहाँ पर इस सेटिंग को सेव करते हुए यहाँ पर आप देख सकते हैं आपका जो बिल था वो आपका यहाँ पर जनरेट हो चुका है। तो दोस्तों फिलहाल हमें इसकी जरूरत नहीं है, हम फिलहाल हम इसे स्किप करते हुए बाहर आएंगे। अब मान लीजिए पार्टी हमारी कहती है कि भाई आपसे हमारी जो बात हुई थी वो 60,000 की पर पीस की बात हुई थी और आपने यहाँ पर 65,000 के हिसाब से बिल बनाकर हमें दे दिया है। तो दोस्तों यहाँ पर मान लीजिए हमसे गलती हो गई, हमने यहाँ पर जो बिल बनाया उसमें मान लीजिए हमने डिस्काउंट को ऐड नहीं किया और अब हमें यहाँ पर Credit Note की एंट्री पास करनी होगी। तो दोस्तों Credit Note की एंट्री पास करने के लिए आपको यहाँ से वापस से स्कैप करके बाहर आना है और यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको Credit Note के नाम से एक ऑप्शन दिखाई देगा और यहाँ पर आपको ऐड वाले ऑप्शन को सेलेक्ट करते हुए आगे बढ़ना है। तो दोस्तों यहाँ पर हम ऐड वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं आपके सामने यहाँ पर add credit note without item के नाम से आपके सामने एक वाउचर ओपन हो जाएगा और यहाँ पर आपको जीएसटी नेचर के अंदर अगर आप चाहें तो credit note issue against sale को आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। इसे सेलेक्ट करते हुए हम यहाँ पर आगे बढ़ेंगे और यहाँ पर हमें अपनी पार्टी का लेजर सेलेक्ट करना होगा जिस पार्टी को हमने यहाँ पर गुड्स को सेल किया है। तो यहाँ पर हम स्पेस प्रेस करते हुए आदित्य इंडस्ट्रीज को यहाँ पर सेलेक्ट करने वाले हैं। अमाउंट मान लीजिए हम यहाँ पर डाल रहे हैं 50,000 क्योंकि पचास हजार रुपए का हमने यहाँ पर एक्स्ट्रा बिल उसका बना दिया है। पचास हजार रुपए लिखते हुए हम यहाँ पर एंटर की प्रेस करेंगे। यहाँ पर आपको स्पेस की प्रेस करते हुए एडजस्टमेंट विंडो को सिलेक्ट करना है और यहाँ से भी आपको रेफरेंस नंबर सेलेक्ट करते हुए इस एंट्री को यहाँ पर सेव कर देना है। इतना करते ही आप यहाँ पर देख सकते हैं नरेशन ऑप्शन पे आप जंप कर जाएंगे। इसके बाद आपको एंटर करते हुए डेबिट वाले ऑप्शन पर आना है और यहाँ पर आपको एक लेजर क्रिएट करना पड़ेगा Credit Note के नाम से। तो हम यहाँ पर F3 की मदद से एक नया लेजर क्रिएट करने वाले हैं Credit Note के नाम से। तो दोस्तों Credit Note लिखते हुए हम यहाँ पर इसे अंडर ऑफ डाल देंगे सेल्स अकाउंट के और उसके बाद यहाँ पर हम इसे F2 की मदद से सेव कर लेंगे। इतना करते ही आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारी जो एंट्री है वो यहाँ पर कंप्लीट हो चुकी है। इसके बाद हम इसे F2 की मदद से इसे यहाँ पर सेव कर देंगे। दोस्तों इतना करते ही आप यहाँ पर देख सकते हैं आपके सामने adjustment of debit note and credit note की विंडो आपके सामने यहाँ पर ओपन हो जाएगी और पचास हजार रुपए का पार्टी एडजस्टमेंट हमें यहाँ पर दिखाई देगा। इसे सेलेक्ट करते हुए यहाँ पर आपको एज पर पार्टी मास्टर को सेलेक्ट करते हुए यहाँ पर इसे एक्सेप्ट कर लेना है। तो मान लीजिए हम यहाँ पर फोर्थ रीजन को सेलेक्ट कर रहे हैं करेक्शन इन इनवॉइस को, और उसके बाद यहाँ पर आपको ओरिजिनल इनवॉइस नंबर डालना होगा। तो मान लीजिए हम यहाँ पर इनवॉइस नंबर डालते हुए यहाँ पर इसे यस करेंगे और उसके बाद यहाँ पर आपको डेट सेलेक्ट करनी होगी। तो मान लीजिए हम यहाँ पर टाइप कर देते हैं एक चार और उसके बाद एंटर प्रेस करेंगे। यहाँ पर अगर आपने एचएसएन नंबर या सैक नंबर डाल रखा है अपने आइटम का तो आप यहाँ पर डाल सकते हैं। फिलहाल हम यहाँ पर इस ऑप्शन को स्किप करते हुए यहाँ पर आगे बढ़ेंगे। यहाँ पर आपको पीसेस को सिलेक्ट कर लेना है, यानी अपनी यूनिट को सिलेक्ट कर लेना है और यहाँ पर डिफरेंट अमाउंट आपको दिखाई देगा फिफ्टी थाउजेंड, जो कि हमें यहाँ पर बिल में से लेस करना है। और उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं टैक्सेबल अमाउंट यहाँ पर हमारे पास कुछ भी नहीं है। इतना करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं आपके सामने यहाँ पर नेचर ऑफ ट्रांजेक्शन के नाम से आपके सामने एक ऑप्शन दिखाई देगा। इसमें आपको स्पेस प्रेस करते हुए यहाँ पर आपको ले लेना है unregistered business to customer small select करते हुए यहाँ पर इसे सेव कर देना है। दोस्तों इतना करते ही आप यहाँ पर देख सकते हैं आपका जो वाउचर होगा वो यहाँ पर सेव हो जाएगा। इसके बाद हम यहाँ पर ऑल्ट के साथ एल प्रेस करेंगे और उसके बाद यहाँ पर आपको सिलेक्ट कर लेना है आदित्य इंडस्ट्रीज और यहाँ पर F2 करते हुए इसे यहाँ पर एक्सेप्ट कर लेना है। तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं हमने जो यहाँ पर सेल्स की थी वो यहाँ पर सेल की थी छह लाख पचास हजार रुपए की और यहाँ पर आप देख सकते हैं क्रेडिट अमाउंट में हमारा पचास हजार रुपए यहाँ पर हमें दिखाई दे रहा है, क्योंकि पचास हजार रुपए का हमने यहाँ पर अभी एक एंट्री पास की है Credit Note की। तो हमारा जो क्लोजिंग बैलेंस है वो आप यहाँ पर देख सकते हैं सिक्स लाख रुपीज हमें यहाँ पर दिखाई दे रहा है। हमारा जो टोटल बिल बना था वो छह लाख पचास हजार रुपए का बना था, जिसमें से पचास हजार रुपए यहाँ पर लेस कर दिया गया है। तो दोस्तों इस तरीके से आप busy accounting सॉफ्टवेयर के अंदर Debit Note और Credit Note की एंट्री पास कर सकते हैं। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को लाइक कमेंट शेयर जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।